Hello and welcome you all, मैं हूँ धननजय US की दोहरा निती से तो हम सभी कोई परचित हैं जहांपे क्या सही है, क्या गलत है वो US के लिए महस इस बात पर निर्भर करता है कि US को उसे कितना benefit पहुंचता है अगर कोई चीज unethical भी है Dual Purpose समान क्या होता है तो कुछ वैसे items या equipment जिसका इस्तेमाल civilian purpose में भी होता है और military purpose में भी होता है जैसा कि हमें पता है कि अभी Russia और Ukraine के बीच में war चल रहा जहांपे US और European countries बढ़ चड़ कर Ukraine को support कर रहे है और वहीं पे अगर बात किया जाए तो रश्या के support में बहुत limited देश है तो इसी बीच क्योंकि भारत और रश्या के बीच में संबन काफी अच्छे है और जहांपे भारत और रश्या दोनों का ये attempt है कि हमारे बीच जो bilateral trade है उसको बढ़ाया जाए इनी सब चीजों को देखते विए भारत और रश्या के बीच में export और import का जो सिलसिला है वो बढ़ जाता है तो इसी बीच हमारे देश के कुछ companies है जो drone या drone related equipments को रश्या भेजते हैं कुछ chemicals को रश्या भेजते हैं और ऐसे ही कुछ और specific समान को रश्या भेजते हैं as an export material लेकिन इन सब का इस्तेमाल किसी भी तरीके से military purpose में भी होता है हलाकि अब तक कहीं से ये definite proof नहीं है कि भारत के दुवारा जो समान भेजा गया है उसका इस्तेमाल रश्या ने किसी भी तरीके से military purpose में किया ही है ये महज US का एक शक है क्या है ये पूरा मामला इसको बहुत इवस्तार से समझेंगे लेकिन इससे पहले मैं दो-तिन कुछ examples आप लोगों के सामने रखना चाहूंगा जिससे ये proof होता है कि US को challenge किया जा सकता है और उस example को देख के हमें भी ऐसा लगेगा कि हमें भी अपने उपर आत निर्भर होना चाहिए US भारत से क्या उमीद करता है कि हम किसी भी तरीके से रश्या को कोई भी ऐसा समान ना भेजें जिसका इस्तिमाल रश्या military purpose में कर सकता है लेकिन क्या जो ग्यान US हमें बाट रहा US उस ग्यान को खुद के उपर implement करता है तो जवाब है बिल्कुल भी नहीं आज के डेट में जितने भी US में nuclear reactors चलते हैं उस nuclear reactor को चलाने के लिए जो fuel का इस्तिमाल होता यानि कि enriched uranium वो बढ़ चाड़कर आज भी USA रश्या से ही import करता है और जहां तक बात किया जाए रश्या के उपर sanctions के बारे में तो जिनको नहीं पता उनको मैं बता दू कि रश्या के उपर बहुत ही limited तरीके से sanctions लगाया गया है या अगर आप ये समझते हैं कि रश्या के उपर कोई sanctions नहीं है तो आप गलत नहीं रहेंगे भरभर के third parties का इस्तमाल करके रश्या से वो सारे समान को मंगाया जाता है जिस समान के उपर रश्या का complete तरीके से monopoly है जहां पे बात किया जाए रश्या के तवारा enriched uranium का तो almost 40% जो Europe है वो completely dependent है Russian uranium के उपर और जहां पे अगर बात किया जाए US के बारे में तो US almost 100% dependent है Russian uranium के उपर और ये बात आप खुद भी verify कर सकते हैं बस एक simple google search से और अगर आप ये जानना चाहें कि आखिर में रश्या के सामने US और European countries क्यों घुटने टेक के खड़ा है तो इसका जवाब भी आपको इसी article में मिल जाएगा जहां पे रश्या का complete तरीके से processed uranium में एक monopoly है और किसी भी कारण से अगर रश्या processed uranium को भेजना बंद कर देगा तो जितना नुकसान रश्या को होगा उससे कहीं ज़्यादा नुकसान जो है वो US और European countries को होगा नुकलियर रियक्टर से जो energy produce होता है इसके बारे में कहा जाता है कि यह almost एक green energy होता है जिसका मतलब यह होता है कि इसका किसी भी तरीके से negative impact नहीं पड़ता है climate के उपर तो अगर किसी भी तरीके से European countries यह सोचते है कि उन्हें climate change से बचना है तो उन्हें Russia के processed uranium के उपर या enriched uranium के उपर उन्हें depend रहना ही पड़ेगा और जो uranium का enrichment process होता है जिस process में वो एक fuel में convert होता है जिस fuel का इस्तमाल होता है nuclear reactors को run करने के लिए यह process बस 4 companies ही करती है उसमें से एक Russian company है दूसरा Chinese company है खड़ा हो जाएगा और यह बात मैं Russia के लिए नहीं कह रहा हूँ बलकि मैं भारत के लिए कह रहा हूँ यह बात सही है कि भारत और चाइना के बीच में संबंद बेहत खराब है लेकिन अगर हम किसी भी तरीके से चाइना का जो power है अगर उसको हम underestimate करें तो हम बहुत ही बड़ा बेहुकूफी करेंगे इसमें कहीं से कोई दोर आये नहीं है कि जो Chinese drone industry है वो पूरे दुनिया को dominate कर रही ना सिर्फ Chinese drone dominate कर रही बलकि electric vehicles हो गया और बहुत हद तक semi conductor भी हो गया अगर हम specifically drone के बारे में बात करें तो Chinese drone यूएस में इतना जादा available हो चुका है कि जो यूएस का Parliament है यानि कि उसका जो Congress है उनको समझ में आ गया है कि अगर किसी भी तरीके से Chinese drone के उपर हम काबू नहीं पाएंगे तो complete तरीके से जो China है वो यूएस का जो information है उसको access करेगा और जितना जादा हम dependent होते जार electronic gadgets के उपर उतना ही जादा हम information उस चीज़ को देते हैं यानि कि हम phone को access करने के लिए अपना fingerprints देते हैं अपना face recognition उसमें on करते हैं तो more or less जब हम अपना face reveal करते हैं जब अपना हम fingerprints reveal करते हैं तो more or less हम यह मान के चले कि हमारा जो data है वो phone company के पास available है चाइना की जो सबसे बड़ी drone making company है उसका नाम है DJI short form है और यह company अपने आप में इतनी बड़ी है कि US के और भी companies के साथ यह collaborate कर रहे हैं और अपने business को US business के साथ merge कर रहे हैं तो उस company के भी जो investors रहेंगे उनका एक अपना personal interest जुड़ जाएगा तो जब आपके देश का जो investors है जब उसका personal interest जुड़ जाएगा तो उस company के उपर काबू कर पाना बेहत मुश्किल हो जाता है और एकर आपको example का मदद से समझना है कि China कितना deeply involved हो चुका है US economy में तो आप इसको महज इस line को पढ़के समझ जाए कि जो DJI drone बनाता है Chinese company वो 70% market यानि कि global market को वो capture कर रखा है आज के date में और लगभग 80% जो US का market है उसको capture कर रखा है तो कहने का मतलब है कि अगर चाइना किसी भी तरीके से research and development में पैसे invest कर सकता है तो इंडिया भी कर सकता है आज के rate में जो सबसे अधिक इस्तिमाल war में हुआ है वो drone का हुआ है उसके पीछे एक नहीं बहुत सारे वज़ा है एक तो drone को आप उस height पे पहुँचा सकते हैं तो possibly सभी type का जो electronic components होता है उसका इस्तमाला military purpose में कर सकते हैं तो ये सारे जो समान भारत के द्वारा या Indian companies के द्वारा जो Russia को भेजा जा रहा तो इन सब चीजों को देख के US concern race कर रहा और उसे ये लग रहा कि इन सारे समान का Russia इस्तमाल कर सकता है military purpose में और जब भी किसी देश के ऊपर या किसी company के ऊपर sanction लगाया जाता है तो उसके पीछे के बहुत सारे वज़े में से एक वज़े होता है कि उस देश को या उस company को financially तोड़ा जाए तो वो देश या वो company क्या करता है कि वो किसी ना किसी एक alternate route का इस्तिमाल करता है यानि कि third party का इस्तिमाल करता है अपने payment को process करने या करवाने के लिए तो इनी सब चीज़ों को देखते हुए US के दुवारा India को warn किया गया है जहां पर बताया गया है कि किसी भी तरीके से अगर भारत रश्या को militarily support करेगा तो US उसे अपने financial system से block कर देगा यानि कि normally हम ये सुनते हुए आए हैं कि जब Taliban take over करता है अफगानिस्तान को तो उसके बहुत सारे जो assets या पैसे होते हैं वो फसे हुए हैं या यू कहले कि US उसको freeze कर लिया है तो जो transaction का जो पुरा process होता है उसको US freeze कर देगा क्योंकि जो business होता है वो बढ़ चड़कर US dollars में होता है इन सब lines को पढ़के हम शौर कि आपको भी काफी बुरा लगता होगा जहां पे हमें ये मालूम पढ़ता है कि US खुद के लिए बढ़ चड़कर नियाम कानून को तोड़ता है लेकिन अगर कोई देश सिर्फ simple business भी करता है तो US उसको काफी suspicious तरीके से देखता है और साथ में बात किया जाए जो dual purpose goods के बारे में US के दुवारा बात किया जा रहा है तो उसके बारे में government of India का खास करके हमारे ministry of commerce का कहना है कि जो समान हम Russia को भेज रहें इसमें कोई भी ऐसा समान नहीं है जिसको देख के suspicion को raise किया जाए और US के दुवारा ये जो suspicion को raise किया जा रहा इसका कोई खास strong base नहीं है तो अगर आप इस चीज़ को बहुत ही more or less तरीके से समझना चाहें या कुछ और देश अपने power का इसी तरीके से misuse करते रहेंगे I hope that you like the video अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा मैं चाहूंगा कि आप मुझे email करके बताएं See you in the next video Have a wonderful day Thank you, take care, goodbye